नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel BCS academy पर। और आज की इस वीडियो में हम NEET और IIT मेन का सातवां पार्ट लेकर आए हैं। इसमें हम वर्नियर कैलिपर्स, स्क्रूगेज, गोलाई मापी, इनके बारे में अध्ययन करेंगे, इनके अल्पतमांक कैसे ज्ञात करते हैं ये देखेंगे, इन पर आधारित न्यूमेरिकल क्वेश्चंस भी देखने वाले हैं। इस वीडियो में आप लंबन विधि क्या है इसके बारे में भी देखेंगे और दूरस्थ स्थित जो पिंड है उनकी दूरी तथा उनका व्यास कैसे ज्ञात करते हैं वो भी आज की इस वीडियो में समझने वाले हैं, देखने वाले हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं वर्नियर कैलिपर्स की। जो वर्नियर कैलिपर्स या जो स्क्रूगेज है वो अधिक यथार्थता के साथ में वस्तुओं की मोटाई ज्ञात करते हैं, व्यास ज्ञात करते हैं, त्रिज्या ज्ञात करते हैं। विद्यार्थियों, सबसे पहले हम लेंगे वर्नियर कैलिपर्स। यदि आप हमारे YouTube channel पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको आगे की वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। हम वर्नियर कैलिपर्स, स्क्रूगेज तथा गोलाई मापी इनके अल्पतमांक की यहां पर बात करेंगे। अल्पतमांक, अल्पतमांक का मतलब है सबसे छोटा मान, कि कोई भी उपकरण है किसी भौतिक राशि का मापन कर रहा है तो उसके द्वारा मापा गया जो सबसे छोटा मान होता है वो होता है अल्पतमांक। तो किसी उपकरण के द्वारा मापी जाने वाली जो राशि है उसका सबसे छोटा मान, मापा गया जो सबसे छोटा मान होता है उसी को ही हम क्या कहते हैं, अल्पतमांक। मैं आपके सामने डेफिनेशन पुट कर देता हूं। तो क्या है कि किसी भी उपकरण द्वारा मापी गई मापी गई सबसे छोटी राशि अल्पतमांक क्या है, किसी उपकरण द्वारा, किसी उपकरण द्वारा मापी गई सबसे छोटी राशि, सबसे छोटी राशि अल्पतमांक कहलाती है, अल्पतमांक कहलाती है। हम यहां पर मेनली चर्चा करेंगे अल्पतमांक की ही। देखिए हमारे पास में है उपकरण वर्नियर कैलिपर्स, जिसकी सहायता से हम छोटे जो मैटर होते हैं, वस्तुएं होती है, उनकी मोटाई ज्ञात कर सकते हैं, चौड़ाई, ऊंचाई, गहराई। और यदि कोई बेलन है तो उनकी हम आंतरिक जो चौड़ाई है, आंतरिक जो व्यास है वो हम ज्ञात कर सकते हैं। देखिए दिखने में जो वर्नियर कैलिपर्स है वो किस तरीके का होगा वो देख लीजिए, समझ लीजिए कि किसी वर्नियर कैलिपर्स को हम इस तरीके से दिखा सकते हैं।
इसमें दोनों तरफ जबड़े होते हैं, इस तरीके से होंगे, एक तरफ थोड़े से बड़े होंगे इस तरीके से। एक बार डायग्राम को अच्छे से समझ लीजिए, इसमें मापन किस तरीके से होता है वो भी देख लीजिए। देखिए ये दो जबड़े हैं यहाँ पर हमारे पास में, और यहाँ पर देखिए विद्यार्थियों ये है इसका प्रधान पैमाना। क्या है? प्रधान पैमाना इस तरीके से होगा। ये जो आप देख रहे हैं अभी जो मैं बना रहा हूं वो बना रहा हूं वर्नियर कैलिपर्स का प्रधान पैमाना। वर्नियर कैलिपर्स का प्रधान पैमाना मैं तैयार कर रहा हूं। और ये जो यहाँ पर आप देख रहे हैं इस तरीके से, ये है वर्नियर पैमाना। यहाँ पर इस तरीके से होगा वर्नियर पैमाना। क्लियर? तो ये दो तरीके के पैमाने हैं। इसमें ये वाला जो पैमाना है ये तो क्या है? प्रधान पैमाना, प्रधान पैमाना, इसे हम मुख्य पैमाना भी कहते हैं। इसे और क्या कहा जाता है? मुख्य पैमाना। ठीक है। ये वाला जो पैमाना आप देख रहे हैं इसको हम वर्नियर पैमाना कहते हैं। क्या कहा जाता है? वर्नियर पैमाना। तो इसमें दो तरीके के पैमाने होंगे, वर्नियर पैमाना और प्रधान पैमाना। क्लियर? अब देखिए विद्यार्थियों, इसकी सहायता से मापन कैसे करेंगे? तो जैसे मान लीजिए कि हमारे पास में कोई बेलन है और उस बेलन का आंतरिक व्यास ज्ञात करना है, तो उस बेलन को इन दोनों जबड़ों के दोनों ओर लगा देंगे इस तरीके से, ऐसे फंसा देंगे, दोनों जबड़े उसके अंदर आ जाएंगे। देखिए ऐसे ऐसे आ जाना चाहिए। ये जो बेलन का भाग है ये दोनों जबड़े अंदर चले जाएंगे यहाँ से। और जैसे मान लीजिए कि ऐसे यहाँ से कोई मैटर है उसकी मोटाई ज्ञात करनी है तो ऐसे यहाँ पर इन दोनों जबड़ों के बीच में ले लेंगे। तो ये दो जबड़े हैं, तो जब बाहरी मोटाई ज्ञात करनी है यहाँ से तो इन दोनों के बीच में आप रख देंगे, और आंतरिक ज्ञात करनी है तो इन दोनों जबड़ों को उसके अंदर फंसा देंगे, ठीक है। और जैसे मान लीजिए कि आपके पास में छोटा बीकर है, गिलास है, तो उसकी गहराई आपको ज्ञात करनी है तो यहाँ से उसको इस तरीके से लगाएंगे, ऐसे ऐसे उसकी गहराई मापेंगे। तो लगाने का तरीका तो यह है, तीन तरीके इसमें हैं। गहराई ज्ञात कर सकते हैं तो गहराई के लिए इधर से नापेंगे, इधर इसमें इस तरीके से फंसा देंगे। और आंतरिक व्यास ज्ञात करेंगे तो ऐसे, और यदि मोटाई चौड़ाई ऊंचाई ज्ञात करेंगे तो इन दोनों जबड़ों से। क्लियर हो गया। अब हम बात करते हैं इस पर रीडिंग्स है वो किस तरीके से लिखी होती है। ये जो पैमाना आप देख रहे हैं यह है मुख्य पैमाना। ये आप जो लाइन देख रहे हैं यह है मुख्य पैमाना, इसे हम प्रधान पैमाना भी कह रहे हैं। क्लियर। अब इसमें क्या होता है, ये सेंटीमीटर में है और सेंटीमीटर को 10 भागों में बांटा होता है। इसका मतलब है कि एक जो छोटे से छोटा खाना होता है वो एक मिलीमीटर का होता है। छोटे से छोटा जो एक खाना होता है वो कितना होता है, एक मिलीमीटर का होता है। क्लियर। तो यहां पर छोटे से जो छोटा खाना है वो एक मिलीमीटर का होता है, इतना एकदम क्लियर हो जाना चाहिए साधारणतया किसी वर्नियर कैलिपर्स के अंदर, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, एक भाग इसका आगे पीछे खिसकने वाला होता है। ये एक पत्ती होती है, स्केल टाइप में है ये, तो ये जो आप यहां पर देख रहे हैं ये वाला पार्ट और ये वाला, ये जो इतना जो पार्ट आप देख रहे हैं यहां से लेकर ये वाला पार्ट, ये इसके पीछे आगे पीछे खिसक सकता है। यहां पर एक इसको घुमाने के लिए बोल्ट टाइप में लगा होता है, तो इस तरीके से उसको हम आगे पीछे करेंगे तो ये आगे पीछे इसके खिसक जाएगा। ये वाली स्केल स्थिर रहेगी, इसको आगे पीछे खिसकाया जा सकता है। ये वाली जो आप देख रहे हैं ये ये आगे पीछे खिसक सकती है ये, ठीक है। तो इसको आगे पीछे खिसका सकते हैं और इसकी सहायता से एडजस्ट करते हैं, ठीक है। इसमें यहां पर ये लगा होता है वर्नियर पैमाना, इसमें ये भी फिक्स है, वर्नियर पैमाना होता है ये, ठीक है। अब देखो इसमें एक चीज क्लियर कर लीजिए, वर्नियर पैमाना और मुख्य पैमाना दोनों अलग अलग पैमाने हैं। यदि मैं यहां से बात करूं, एकदम इसको क्लियर करें कि यहां से वर्नियर पैमाना स्टार्ट हो रहा है, यहां पर वर्नियर पैमाना खत्म हो रहा है, तो मुख्य पैमाने के अंदर और वर्नियर पैमाने में खानों की संख्या में एक संबंध होता है। यदि वर्नियर पैमाने में एन खाने हैं, वर्नियर पैमाने में कितने खाने हैं, एन खाने हैं, तो मुख्य पैमाने में एन माइनस वन खाने होंगे।
एक बार फिर से मेरी बात को सुन लीजिए, यदि वर्नियर पैमाने में कितने खाने हैं, एन खाने हैं, तो मुख्य पैमाने में उससे एक कम खाना होगा। जैसे मोस्टली इसमें क्या होते हैं, दस खाने होते हैं। मोस्टली क्या होते हैं, जैसे मैं हर बार की बात नहीं कर रहा, मैं यहां पर बात कर रहा हूं कि भाई हमारे लैब में कई बार जो हम वर्नियर कैलिपर्स यूज में लेते हैं कक्षा हम ग्यारह बारह तक, तो उसमें दस खाने होते हैं। आप क्वेश्चन के अंदर देखो तीस भी देखेंगे, कई जगह पर आप बीस भी देखेंगे, तो क्वेश्चन में तो कितने भी हो सकते हैं, वो क्वेश्चन बनाने वाला भी और वर्नियर कैलिपर्स भी अलग-अलग हो सकते हैं। तो यहां पर उसमें ये दस होते हैं, तो इसमें कितने होंगे, मुख्य पैमाने में एक कम होता है। इस वर्नियर में यदि दस खाने तो उतनी ही सिद्ध में कितने होंगे, मुख्य पैमाने में नौ खाने होंगे। ये एकदम क्लियर कर लेना है। तो इसका मतलब ये हुआ कि यदि वर्नियर पैमाने के एन खाने मुख्य पैमाने के एन माइनस वन खानों के इक्वल होता है। ये बात आ गई समझ में। अभी वर्नियर कैलिपर्स के लिए हम अल्पतमांक ज्ञात करेंगे, उससे पहले हम अल्पतमांक का एक व्यापक सूत्र आपको बता देते हैं। देखिए अल्पतमांक का व्यापक सूत्र क्या है। अल्पतमांक का मतलब है एक छोटे से छोटे खाने का मान। तो यहां पर इसमें सबसे छोटा जो खाना है वो वर्नियर कैलिपर्स का खाना है, और इस वर्नियर कैलिपर्स का एक खाने का जो मान है, मतलब इसमें जो वर्नियर कैलिपर्स है इसमें एक जो छो, छोटा से छोटा जो मान माप सकता है वो है इसका अल्पतमांक। ठीक है, वो कैसे मापेगा, देखिए अल्पतमांक, अल्पतमांक है मुख्य पैमाने में एक खाना, मुख्य पैमाने का एक भाग, एक भाग बट्टे में वर्नियर पैमाने में कुल भागों की संख्या, वर्नियर पैमाने में कुल भाग, वर्नियर पैमाने में कुल भाग। तो अल्पतमांक बराबर होता है मुख्य पैमाने का एक भाग अपॉन वर्नियर पैमाने में कुल भाग। अल्पतमांक को हम एल सी से पुट करेंगे। मुख्य पैमाने में एक भाग, मुख्य पैमाने के अंदर जो एक भाग है उसको एस से, और वर्नियर पैमाने में कुल भाग को हम एन से लिख दें, तो ये आ जाएगा हमारे पास में। क्लियर। अब देखो एक जो महत्वपूर्ण बात अभी अभी मैंने आपको बताई कि वर्नियर पैमाने में एन भाग और मुख्य पैमाने में एन माइनस वन भाग बराबर होते हैं, दोनों क्या होंगे, बराबर होंगे। उस इस महत्वपूर्ण बात को मैं आपके सामने रख देता हूं, पुट कर देता हूं यहां पर। तो देखिए वर्नियर पैमाने के वर्नियर पैमाने के एन भाग, वर्नियर पैमाने के एन भाग मुख्य पैमाने के, मुख्य पैमाने के एन माइनस वन भाग के बराबर होता है, के बराबर होता है, के बराबर होता है। क्लियर? देखिए यहां तक आपको समझ में आ जाना चाहिए। इसमें जैसे मान लो 10 खाने हैं, इसका एक खाना 1 मिलीमीटर के बराबर है, तो 1 मिलीमीटर बट्टा दस पॉइंट एक मिलीमीटर का इसका अल्पतमांक हो जाएगा। क्लियर? दूसरा तरीका क्या है किसी वर्नियर कैलिपर्स का अल्पतमांक ज्ञात करने का? देखिए महत्वपूर्ण तरीका है वर्नियर कैलिपर्स का अल्पतमांक, कैलिपर्स का अल्पतमांक जिस पर आधारित न्यूमेरिकल क्वेश्चन अक्सर पूछे जाते हैं, वो देखिए अल्पतमांक बराबर होता है, अल्पतमांक बराबर होगा। देखिए मुख्य पैमाने का एक भाग माइनस वर्नियर पैमाने का एक भाग, मुख्य पैमाने के एक भाग में से वर्नियर पैमाने का जब एक भाग हम घटा लेंगे तो उस एक भाग का जो मान है वो वर्नियर कैलिपर्स के अल्पतमांक के बराबर होता है। क्लियर? तो देखिए मैं यहां पर पुट कर रहा हूं कि मुख्य पैमाने का एक भाग, मुख्य पैमाने का एक भाग, मुख्य पैमाने का एक भाग, फिर ये माइनस वर्नियर पैमाने का एक भाग, वर्नियर पैमाने का एक भाग। यह आपको समझ में आ जाना चाहिए। अल्पतमांक को हम लिख रहे हैं एल सी से। अल्पतमांक को किससे पुट करेंगे? एल सी से। मुख्य पैमाने का एक भाग जो मेन स्केल है उसके ऊपर जो एक डिवीजन है एम एस डी से पुट करेंगे, एक एम एस डी माइनस एक वी एस डी। ये आपको ध्यान रखना है। देखिए एम एस डी का मतलब है जो मेन स्केल डिवीजन, मतलब मुख्य पैमाने का एक भाग। इसमें से हम क्या घटा दें, यदि वर्नियर पैमाने के एक भाग को घटा दें तो हमारे पास में अल्पतमांक आ जाएगा, अल्पतमांक हमें मिल जाएगा। यहां तक आपको समझ में आ जाना चाहिए। ये हमने वर्नियर कैलिपर्स के बारे में आपको अल्पतमांक ज्ञात करने का सारा का सारा तरीका बता दिया है। अब मैं आपके सामने एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन रखूंगा, उस न्यूमेरिकल क्वेश्चन से हमें वर्नियर कैलिपर्स का अल्पतमांक कैसे ज्ञात करते हैं वो हमें बेटर तरीके से समझ में आ जाएगा। चलिए देखिए विद्यार्थियों, अब एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन हमारे सामने है कि एक उपकरण में मुख्य पैमाने के 29 भाग वर्नियर पैमाने के 30 भागों के संपाती है। यदि मुख्य पैमाने का लघुत्तम माप 0.5 डिग्री के बराबर है तब इस उपकरण का अल्पतमांक क्या होगा। एक बार इस क्वेश्चन को आप अच्छे से समझ लीजिए कि हमें मुख्य पैमाने का लघुत्तम माप दे रखा है। जो मुख्य पैमाना है उसका लघुत्तम माप, लघुत्तम माप का मतलब हो गया कि उसका एक खाने का मान हमें दे रखा है। तो मुख्य पैमाने का लघुत्तम जो माप है उसको हम एम एस डी से लिखेंगे। एक खाने का जो मान है वो 0.5 डिग्री हमें क्वेश्चन में दे रखा है। साथ में हमें यह भी बता रखा है कि उस उपकरण के अंदर जो वर्नियर पैमाने के 30 भाग हैं वो मुख्य पैमाने के 29 भागों के बराबर है। तो देखिए हम वर्नियर पैमाने के क्या दे रखा है साथ में, वर्नियर पैमाने के 30 भाग, तो 30 तो जो वीएसडी है वो 29 एमएसडी के बराबर होगा। 30 वीएसडी किसके बराबर होंगे, 29 एमएसडी के इक्वल होंगे। तो यहां से एक जो वीएसडी है उनतीस बट्टे में तीस एमएसडी के बराबर हो जाएगा। उनतीस बट्टे में तीस एमएसडी के इक्वल हो जाएगा। क्लियर? यहां से देखें अल्पतमांक किसके बराबर होता है, अल्पतमांक बराबर होगा एक एमएसडी माइनस एक वीएसडी, एक एमएसडी माइनस एक वीएसडी के इक्वल होगा। यहां से देखिए एक एमएसडी माइनस एक वीएसडी के स्थान पर हम उनतीस बट्टे में तीस एमएसडी पुट कर सकते हैं, ऐसा लिखा जा सकता है। तो देखिए जो अल्पतमांक है एलसी वो क्या आ जाएगा हमारे पास में, वन माइनस उनतीस बट्टे में तीस M S D, M S D ये आ गया हमारे पास में। तो ये यहां से हम कैलकुलेट करेंगे तो एक बट्टा तीस एम एस डी आ गया, और एक जो एम एस डी है वो किसके इक्वल है, 0.5 डिग्री के इक्वल है। इसे हम क्या पुट कर दें, 0.5 का मतलब कितना हो गया, पांच बट्टे में दस, ये डिग्री में। तो ये यहां से छह बार में कैंसिल हो गया, एक बट्टे में साठ डिग्री इसका अल्पतमांक आ गया। कितना आया अल्पतमांक, एक बट्टे में साठ डिग्री। ये समझ में आ जाना चाहिए।
पॉपुलर क्वेश्चन है, बार बार ऐसे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ जाना चाहिए। क्लियर? तो ये था वर्नियर कैलिपर्स। अब इसके पश्चात हम बात करते हैं स्क्रू गेज की। स्क्रू गेज की सहायता से क्या होता है, जो कोई तार है, पतला तार है, तो उसकी मोटाई हम ज्ञात कर लेते हैं। मोस्टली उसका काम क्या है, पतले तार की मोटाई ज्ञात करना। देखिए बनावट क्या होती है, स्क्रू गेज, स्क्रू गेज, और इसकी सहायता से जो तार है उसके हम क्या ज्ञात कर लेते हैं, व्यास ज्ञात कर लेते हैं। तार का व्यास ज्ञात करने में इसकी हेल्प होती है। चलिए बनावट देख लेते हैं एक बार। देखिए विद्यार्थियों, देखिए इस तरीके का ये एक स्क्रूगेज होता है और इसमें मापन कैसे करते हैं, जिस भी तार की मोटाई आपको ज्ञात करनी है वो यहाँ पर लगाई जाती है। देखो इसे अब समझ लीजिए कैसे काम करता है ये। ये पूरे का पूरा पार्ट है लोहे का, यहाँ से लेकर यहाँ, ये एक स्थिर पार्ट है, ये वाला, ये एक स्थिर पार्ट है यहाँ तक। अब ये वाला जो पार्ट आप देख रहे हैं गोल वाला, मतलब यहाँ से इस तरीके से है, ये इस तरीके से घूमता है ये वाला पार्ट, तो ये आगे पीछे घूमता है। आपने स्क्रू गेज देखा होगा, इसको आगे पीछे हम घुमा सकते हैं, ठीक है।
तो इसमें दो तरीके के पाठ्यांक होंगे। इसमें देखिए दो तरीके के, एक तो होता है ये प्रधान पैमाना, एक ये होता है वृत्ताकार पैमाना। दो तरीके के पैमाने होते हैं। देखिए यहाँ पर वस्तु को रख दी जाती है, आगे करके पीछे करके इसको कस देते हैं, फिर पाठ्यांक लेते हैं, ठीक है। जब इसको हम पूरा एक चक्कर लगाते हैं तो इसकी जो यहाँ से चूड़ी चूड़ी नुमा एक पेंच होता है वो आगे पीछे निकलता है, तो उसका एक चूड़ी आगे खिसक जाती है या पीछे खिसक जाती है। पूरा एक चक्कर लगाएंगे तो एक चूड़ी जितना अंतर आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले तो इसमें जो पैमाने हैं वो मैं आपको बता दूं कि ये होता है इसमें प्रधान पैमाना। कौन सा पैमाना है? प्रधान, या इसको हम क्या कह सकते हैं, मुख्य पैमाना। प्रधान या मुख्य पैमाना होता है। ये वाला जो आप पैमाना देख रहे हैं इसको हम वृत्ताकार पैमाना कहते हैं। इसे क्या कहा जाता है? वृत्ताकार पैमाना इसको कहा जाता है। क्लियर? तो प्रधान पैमाना और वृत्ताकार पैमाना दो तरीके के इसमें पैमाने होंगे। और देखिए इसका जो अल्पतमांक का तरीका है, सिंपल सा तरीका है, प्रधान पैमाने का एक भाग बट्टा वृत्ताकार पैमाने में कुल भागों की संख्या। कुल भागों की संख्या का इसमें हम भाग लगा देंगे तो एक भाग का मान आ जाएगा। जैसे मेरी बात को सुनना, समझना कि जो प्रधान पैमाना है वो सेंटीमीटर में है। जैसे यहाँ पर ये है जीरो, फिर ये एक सेंटीमीटर, तो एक सेंटीमीटर तक इसमें दस खाने हैं। एक सेंटीमीटर तक इसमें कितने खाने हैं? दस खाने। इसका मतलब एक जो प्रधान पैमाने का छोटा खाना है वो है एक मिलीमीटर के बराबर। अब ये जो वृत्ताकार पैमाना है इसमें कुल मिलाकर सौ खाने हैं। कुल मिलाकर कितने खाने हैं? सौ खाने। इसका मतलब हो गया कि प्रधान पैमाने का एक खाना और वृत्ताकार पैमाने का सौ खाने बराबर हैं। तो प्रधान पैमाने का जो एक खाना होता है वो एक मिलीमीटर के बराबर, इसके सौ मिल, तो इसका जो एक खाना है वो एक मिलीमीटर बट्टा सौ के बराबर होगा, पॉइंट जीरो एक मिलीमीटर होगा या पॉइंट जीरो जीरो एक सेंटीमीटर होगा। चलिए इसका अल्पतमांक का फॉर्मूला मैं आपके सामने रख देता हूं। क्या होगा? स्क्रूगेज का अल्पतमांक, स्क्रूगेज का अल्पतमांक, स्क्रूगेज का जो अल्पतमांक है वो क्या होगा? प्रधान या मुख्य पैमाने का एक भाग, प्रधान या मुख्य पैमाने का एक भाग, पैमाने का एक भाग प्रधान या मुख्य पैमाने का एक भाग अपॉन वृत्ताकार पैमाने में कुल भागों की संख्या, वृत्ताकार पैमाने में कुल भागों की संख्या, कुल भागों की संख्या। क्लियर? तो ये एस कह दो, इससे एन कह दो। आ गई बात समझ में? तो यहां तक आपको समझ में आ जाना चाहिए। देखिए हमारी जो लैब है जहां हम कक्षा 11 के बच्चों को बताते हैं, उस लैब के अंदर जो स्क्रू गेज हैं उनके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। उसमें जो प्रधान पैमाना है उसका जो एक जो खाना है वो है एक मिलीमीटर के बराबर है। किसके बराबर है? एक मिलीमीटर के बराबर है। और वृत्ताकार पैमाने में जो खानों की संख्या है वो है 100। वृत्ताकार पैमाने में खानों की संख्या कितनी है? 100 खाने हैं। देन क्या आ जाएगा, क्या मिल जाएगा हमें इसमें? तो प्रधान पैमाने का तो जो एक खाना है वो एक मिलीमीटर के बराबर, और वृत्ताकार पैमाने में खानों की संख्या कितनी है? 100। देन हमें क्या मिल जाएगा यहाँ से 0.01 मिलीमीटर, इसे आप 0.001 सेंटीमीटर भी कह सकते हैं। क्लियर? ऐसा कहा जा सकता है। चलिए मैं एक, एक स्क्रू गेज पर आधारित एक क्वेश्चन आपके सामने रख देता हूं कि इस एक स्क्रू गेज का पिच 0.5 मिलीमीटर, स्क्रू गेज का पिच तो कितना है इसे भी आप समझ लीजिए। एक क्वेश्चन है स्क्रू गेज का पिच, इसको मैं समझा दूंगा क्या है पिच। स्क्रू गेज का पिच 0.05 मिलीमीटर। चलिए एक बार मैं दोबारा देख लेता हूं कि 0.05 ही है क्या, 0.5 ही है विद्यार्थियों, 0.5, 0.5 मिलीमीटर ही है। क्लियर? और वृत्ताकार पैमाने में खानों की संख्या, वृत्ताकार पैमाने में खानों की संख्या 50 है। खानों की संख्या ये कितनी दे रखी है क्वेश्चन में? 50 दे रखी है। अल्पतमांक पूछा है, क्या पूछा गया है? अल्पतमांक पूछा गया है। क्लियर? अब देखो स्क्रूगेज का पिच, स्क्रूगेज का पिच का मतलब हो गया आप चूड़ी अंतराल कह सकते हैं, पिच कह सकते हैं। इसका मतलब है आप स्क्रूगेज को घुमा रहे हैं, यहां से ऐसे घुमा रहे हैं, पूरा एक चक्कर लगाने में मुख्य पैमाने का एक भाग आता है और यहां पर एक चूड़ी आगे खिसक जाता है, ये एक चूड़ी आगे खिसक जाता है। तो स्क्रूगेज का जो अल्पतमांक होता है उसे आप ऐसे भी कह सकते हैं, प्रधान पैमाने मुख्य पैमाने का एक भाग होता है, उसकी जगह पर आप चूड़ी अंतराल ले सकते हैं, उसे आप क्या ले सकते हैं? चूड़ी अंतराल।
देखिए विद्यार्थियों, ये चूड़ी अंतराल क्या है वो समझ लीजिए कि जब हमें यहाँ से इस वृत्ताकार पैमाने को पूरा एक चक्कर घुमा देते हैं तो ये एक चूड़ी आगे बढ़ जाता है, इसी को ही हम कहते हैं चूड़ी अंतराल। अब ये जो चूड़ी अंतराल होता है ये है इसकी अक्ष के अनुदिश एक पूरे चक्कर में तय की गई दूरी, इसी को ही हम कहते हैं, कहते हैं पिच। इसी को ही क्या कहा जाता है? तो देखो ध्यान देना, यहां पर एक चूड़ी फिर दूसरी चूड़ी, और दोनों चूड़ियों के बीच का जो डिफरेंस होता है, जो अंतर होता है, इसी को क्या कहा जाता है? पिच कहा जाता है। उसी को ही क्या कहा जाता है? पिच। तो किसी स्क्रूगेज का जो अल्पतमांक है वो देखो ये दूसरे तरीके से भी लिखा जा सकता है। प्रधान पैमाने का तो है बात एक ही कि प्रधान पैमाना है मुख्य पैमाने का एक भाग, ये एक जो भाग होता है वो चूड़ी अंतराल के बराबर कह सकते हैं या पिच के बराबर कह सकते हैं। तो चूड़ी अंतराल, चूड़ी अंतराल या इसे हम क्या कह देते हैं? पिच बट्टे में वृत्ताकार पैमाने में कुल खानों की संख्या, वृत्ताकार पैमाने पर कुल खाने, कुल खाने, ठीक है। चलिए, तो यहां पर हमें इस क्वेश्चन के अंदर एक स्क्रूगेज दे रखा है, उसका पिच की वैल्यू जो है लैंग्वेज ही बदली है, आपको समझ लेना है, 0.5 मिलीमीटर दे रखा है। अपॉन वृत्ताकार पैमाने में कुल खाने कितने दे रखे हैं? 50 दे रखे हैं। कितने दे रखे हैं? 50। तो यहां से हम पॉइंट हटाएंगे तो एक बट्टे में कितना हो गया? 500 गुणा 5 मिलीमीटर। तो ये आ गया हमारे पास में एक बट्टे में 100 मिलीमीटर आ गया। तो इसे हम क्या पुट कर दें? 0.01 मिलीमीटर इसको हम पुट कर सकते हैं। 0.01 मिलीमीटर इसको लिखा जा सकता है। तो ये था स्क्रूगेज। हमने वर्नियर कैलिपर्स देख लिया है, स्क्रूगेज देख लिया है। अब मैं थोड़ा सा बताता हूं आपको गोलाई मापी के द्वारा। गोलाई मापी के द्वारा जो वक्र पृष्ठ है उनकी वक्रता त्रिज्या ज्ञात करते हैं, उसका भी जो अल्पतमांक है उसका फॉर्मूला यही है। उसमें भी क्या होता है, एक प्रधान पैमाना होता है, एक वृत्ताकार पैमाना होता है। तो प्रधान पैमाने का एक भाग और वृत्ताकार पैमाने के कुल भाग, इनका जो रेशियो होता है उसी को ही हम क्या कहेंगे, गोलाई मापी का अल्पतमांक कहेंगे। तो गोलाई मापी का अल्पतमांक और स्क्रूगेज के अल्पतमांक का जो फॉर्मूला है वो बिल्कुल हूबहू है, दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है। तो ये तो रहे हैं स्क्रूगेज और वर्नियर कैलिपर्स। अब मैं आपको बताता हूं Lamban vidhi, जिसकी सहायता से हम जो खगोलीय आकाशीय जो पिंड होते हैं उनकी डिस्टेंस ज्ञात कर सकते हैं, उनका व्यास हम ज्ञात कर सकते हैं। देख लेते हैं।
अब देखिए विद्यार्थियों, हमारे पास में है लंबन विधि। देखिए इस लंबन विधि में क्या है, हमारे पास में एक रिलेशन है कोण तथा त्रिज्या के मध्य। हम ये जानते हैं कोण बराबर होता है चाप बट्टे में त्रिज्या, और यहाँ पर हम जो लंबन विधि है वो है कोण बराबर चाप बट्टे में त्रिज्या वाला फॉर्मूला हम यूज में लेंगे। और यहाँ पर जो त्रिज्या है वो बहुत ज़्यादा होगी। त्रिज्या क्या होने वाली है, बहुत ज़्यादा। और जो चाप है वो लगभग एक सीधी रेखा होती है, जबकि हम ये जानते हैं कि चाप है वो वक्र के रूप में होता है, ठीक है, बट लगभग सीधी रेखा को हम वक्र के रूप में ही मान लेते हैं। सीधी रेखा को क्या मान लेंगे, वक्र के बराबर मान लेंगे। तत्पश्चात जो विधि है उसको हम कह रहे हैं लंबन विधि। और लंबन विधि की सहायता से हम क्या कर सकते हैं, आकाशीय खगोलीय पिंडों की डिस्टेंस ज्ञात कर सकते हैं, उनका व्यास ज्ञात कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं डिस्टेंस कैसे ज्ञात करते हैं। चलिए सबसे पहले हम क्या देख लेते हैं, आकाशीय पिंडों की दूरी ज्ञात करना। आकाशीय पिंडों की दूरी ज्ञात करना। आकाशीय पिंडों की हम डिस्टेंस ज्ञात करेंगे, कैसे ज्ञात कर सकते हैं वो देख लीजिए। आकाशीय पिंडों की दूरी ज्ञात करना, ये हमारे पास में कोई आकाशीय पिंड है, यहां पर ये क्या है, आकाशीय पिंड, आकाशीय खगोलीय पिंड है। और यहां पर ये है पृथ्वी। हम कहां पर खड़े हैं, पृथ्वी पर मौजूद हैं, पृथ्वी पर खड़े हैं। तो यहां पर आप देखेंगे कि इस पृथ्वी के ऊपर हमने दो पॉइंट ले लिए, ए और बी। क्या ले लिए हैं, ए और बी। अब आप देखें, हम पहले तो इसकी स्थिति देख लेते हैं बिंदु ए से, फिर यहां से चलकर कहां चले गए हम, यहां से चलकर हम चले गए बी पर। यहां से चलकर हम कहां चले गए, बी पर चले गए हैं, ठीक है। तो देखिए यहां पर ये जो ए से बी तक की जो डिस्टेंस है वो इस डिस्टेंस एस की तुलना में काफी छोटी है, तो इसे हम लगभग जो सीधी रेखा है उसे हम चाप के इक्वल मान सकते हैं। देखो यदि हमारे पास में थीटा है, डिस्टेंस ए बी है, तो एस हम ज्ञात कर लेंगे, क्यों ए से लेकर खगोलीय पिंड तक की जो डिस्टेंस है वो एस है, बी से लेकर खगोलीय पिंड तक की डिस्टेंस भी कितनी होगी, एस के इक्वल होगी। देखो तो क्या हो जाएगा, कोण बराबर क्या होता है, कोण बराबर होता है चाप बट्टे में त्रिज्या, चाप बट्टे में त्रिज्या। यहां पर कोण है थीटा, चाप हमारे पास में है ए बी और त्रिज्या है एस। हमें क्या चाहिए? एस चाहिए। खगोलीय पिंड की हम डिस्टेंस ज्ञात करना चाहते हैं, तो ये वाला फॉर्मूला हम अप्लाई कर देंगे, ए बी बट्टे में थीटा, ए बी बट्टा थीटा। ये जो थीटा है वो रेडियन में होना चाहिए, इसको एकदम क्लियर कर लीजिए, दिमाग में फिट बिठा लीजिए। थीटा किस में होना चाहिए? रेडियन में। अब ये थीटा कैसे ज्ञात करते हैं? यहां से सीधी रेखा खींचिए, यहां से सीधी रेखा खींचिए, ये वाला एंगल ज्ञात कर लेंगे। ऊर्ध्वाधर से हम कितने झुकाव पर देख रहे हैं, इधर ऊर्ध्वाधर से कितना झुकाव पर देख, इसका और इसका योग है ये, तो हम थीटा ज्ञात कर लेते हैं, ए से बी तक की डिस्टेंस ज्ञात कर लेते हैं, तो एस ज्ञात कर लिया जा सकता है। क्लियर? तो ऐसे ही इस विधि का प्रयोग करके ही हम सूर्य की डिस्टेंस ज्ञात करते हैं। ऐसा नहीं है कि सूर्य को किसी फीते से माप कर नापा गया हो कि भाई पृथ्वी से सूर्य तक फीता लगा दिया हो और फिर मापा हो, ऐसा नहीं है। इसी विधि का प्रयोग करके सूर्य की, चंद्रमा की, अन्य खगोलीय पिंडों की डिस्टेंस ज्ञात की गई है। क्लियर? अब हम बात करते हैं कि इन खगोलीय पिंडों के आकार की, तो वो भी हमने ज्ञात कर लिया है। और देखो कैसे कैसे ज्ञात कर सकते हैं खगोलीय पिंडों का व्यास ज्ञात करना। बी पार्ट, खगोलीय पिंडों का खगोलीय पिंडों का व्यास ज्ञात करना, व्यास ज्ञात करना। व्यास कैसे ज्ञात करेंगे? ये जैसे हमारे पास में एक खगोलीय पिंड है, ये क्या है हमारे पास में? एक खगोलीय पिंड है, और इसे हम देख रहे हैं पृथ्वी से। कहां से देख रहे हैं? पृथ्वी से देखा जा रहा है। ये क्या है? पृथ्वी, ये है पृथ्वी, ये है कोण थीटा। इस कोण थीटा के बजाय अब की बार अल्फा ले लीजिए। ये एस है, ये बिंदु ए है, ये बिंदु बी है, ये है खगोलीय पिंड। एक बार डायग्राम समझ लीजिए कि पृथ्वी पर हमारे पास में एक पॉइंट है ओ, और वहां से हम इस खगोलीय पिंड के व्यास को देख रहे हैं। तो इस बिंदु से हमने देखा इसको, और इस बिंदु को देखा हमने यहां से पृथ्वी से ही। तो यहां पर पृथ्वी पर इन दोनों के बीच का जो एंगल है वो कितना बन जाता है? अल्फा बन जाता है। कितना कोण बन गया है? अल्फा कोण बन चुका है। तो देखो यहां पर भी हम लंबन विधि का प्रयोग करेंगे। कोण बराबर चाप बट्टे में त्रिज्या वाला फॉर्मूला लगा देंगे। कोण बराबर क्या होता है? चाप बट्टे में त्रिज्या। कोण बराबर चाप बट्टे में त्रिज्या।
तो यहां पर कोण है अल्फा, त्रिज्या हमारे पास में क्या है ए बी, सॉरी चाप हमारे पास में है ए बी, जो कि इस खगोलीय पिंड का व्यास है। इस खगोलीय पिंड का क्या है? व्यास। त्रिज्या को हम लिख रहे हैं एस से। हमें क्या ज्ञात करना है? ए बी ही ज्ञात करना है। तो अल्फा एस आ चुका है, अल्फा एस के इक्वल आ चुका है। ये जो ए बी है यही है व्यास, यही क्या है? व्यास है। व्यास ऐसे ज्ञात करेंगे। ये जो अल्फा है वो रेडियन में रहना चाहिए। अल्फा किसमें होना चाहिए? रेडियन में। इसको आप दिमाग में फिट रखेंगे। क्लियर? तो देखिए इन पर लंबन विधि पर आधारित न्यूमेरिकल क्वेश्चन हमारी एनसीईआरटी की पाठ्यपुस्तक में भी दिए हुए हैं, वो हम देखने वाले हैं। विद्यार्थियों, हम आपके लिए एक मैराथन वीडियो लेकर आएंगे जिसमें आप इस चैप्टर से रिलेटेड एनसीईआरटी की बुक पर आधारित महत्वपूर्ण क्वेश्चंस देखने वाले हैं। वीडियो को, इस वीडियो को आप अपने फ्रेंड्स के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगले वीडियो को देखना ना भूलें। अगले वीडियो में इस चैप्टर से रिलेटेड संपूर्ण महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को हम देखने वाले हैं, सोल्व करने वाले हैं। आज के इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद दोस्तों।